नमस्कार, मैं Ashish Rathore आपका फिर से एक बार स्वागत करता हूं। आज 21 मार्च है और आज के दिन ही इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट अरविंद kejriwal को अपने दफ्तर में बुलाने वाली थी, लेकिन उससे एक दिन पहले ही अरविंद kejriwal के चहेते ने एक बड़ा खुलासा कर दिया प्रेस कॉन्फ्रेंस करके। आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय संगठन मंत्री संदीप पाठक ने kejriwal की रणनीति पे पहले ही खुलासा कर दिया और 20 मार्च को ही यह कह दिया कि ईडी के किसी भी समन का kejriwal जवाब नहीं देंगे और पेश नहीं होंगे। लेकिन आज 21 मार्च जैसे हुआ, सुबह से ही अरविंद kejriwal की बेचैनी बढ़ गई और अरविंद kejriwal सुबह-सुबह ही एक याचिका लेकर के दिल्ली हाईकोर्ट पहुंच गए इंफोर्समेंट डायरेक्टरेट के समन को लेकर के। अब उस याचिका में क्या है ये तो आपको बताएंगे, और CAG रिपोर्ट में एक्साइज पॉलिसी को लेकर के 2000 करोड़ रुपए के पूरे फर्जीवाड़ा का जो खुलासा हुआ उसके बारे में भी बताएंगे। लेकिन दोस्तों, जब तालाब से मछली को निकाल दीजिए तो वो किस तरीके से छटपटाने लगता है। जिसको भ्रष्टाचारिता करने की आदत हो और अगर भ्रष्टाचारिता न कर पाए और पुलिस एजेंसियां उसके पीछे पड़ जाए तो वो इंसान पूरी तरीके से छटपटाने लगता है, क्योंकि उसका स्वभाव है भ्रष्टाचारिता करना। और स्वभाव अरविंद kejriwal के अंदर ये पूरी तरीके से कूट-कूट करके भरा हुआ है। ईडी का समन, हाईकोर्ट, सुप्रीम कोर्ट से झटका, पूरी एजेंसियां इनके पीछे। तो ऐसे हालात में अब भ्रष्टाचारिता करने में नहीं बन रहा, तो अब छटपटाहट साफ तौर पे दिख रही है। यहां पर सुबह-सुबह दिल्ली हाईकोर्ट अरविंद kejriwal पहुंचते हैं, उनकी तरफ से वकालत कर रहे अभिषेक मनु सिंघवी अपनी दलीलें देते हैं और ईडी के समन का पूरी तरीके से विरोध करते हैं। kejriwal दिल्ली हाईकोर्ट में नई याचिका दायर करने जाते हैं दोस्तों, और kejriwal ने दिल्ली हाईकोर्ट से मांग किया है कि हाईकोर्ट आदेश दे ईडी को कि वो हमारे साथ कोई दंडात्मक कार्रवाई ना करे, हमारे साथ बदतमीजी ना करे। यहां पे अरविंद kejriwal यह भी कहते हैं कि मैं समन का पालन करूंगा, लेकिन दिल्ली हाईकोर्ट से अपील करी कि आप इंफोर्समेंट डायरेक्टरेट को आदेश दीजिए कि वो मुझे लठ से ना मारे, मेरी कुटाई ना करे, मेरे साथ दंडात्मक कार्रवाई ना करे, मैं समन पे जाऊंगा। अब अपनी पूरी तरीके से कंफर्ट जोन तैयार कर रहे हैं अरविंद kejriwal, सेफ्टी प्लान कर रहे हैं।
पहले यह कहना दिल्ली हाई कोर्ट में कि मुझे पूरी तरीके से सिक्योरिटी दीजिए, सुरक्षा दीजिए, तो मैं इंफोर्समेंट डायरेक्टरेट के दफ्तर में जाऊंगा। और आज कह रहे हैं कि आप आदेश दीजिए, हाई कोर्ट आदेश दे इंफोर्समेंट डायरेक्टरेट को कि मेरे साथ कोई दंडात्मक कार्रवाई ना किया जाए। आखिर इतना सेफ्टी प्लान क्यों खेल रहे हैं अरविंद kejriwal? आखिर उनको यह डर है कि अगर मैं इंफोर्समेंट डायरेक्टरेट के दफ्तर में जाऊंगा तो मुझे लठ से मारा जाएगा, मेरी कुटाई होगी। अरे वो भी एजेंसियां हैं और उनका भी अपना कार्रवाई है, वो तो अपना प्रोसेस करेंगे, लेकिन उससे पहले ही इतना सेफ पाथ बना रहे हैं अरविंद kejriwal. आपको बता दें कि 21 मार्च को ईडी ने बुलाया था अरविंद kejriwal को, नौवां समन जारी किया था। इसके पहले भी राउज एवेन्यू कोर्ट में अरविंद kejriwal की पेशी हुई थी, लेकिन 15,000 के मुचलके पे वो जमानत पे बाहर हैं। ईडी के समन को लेकर के, व्यक्तिगत रूप के पेशी को लेकर के राउज एवेन्यू कोर्ट में फैसला भी आना है, 1 अप्रैल को फिर से इस पे फैसला आएगा। लेकिन बीजेपी के एक बड़े प्रवक्ता ने, बड़े नेता ने, कपिल मिश्रा ने जो खुलासा किया है, इससे अरविंद kejriwal की पूरी तरीके से भांडाफोड़ हो चुकी है। और वो खबर क्या है दोस्तों, CAG रिपोर्ट को लेकर के पूरा खबर है, वीडियो भी आपको दिखाते हैं कि CAG रिपोर्ट के मामले में पूरे शराब नीति मामले में 2000 करोड़ रुपए का घोटाला हुआ है। अब देखिए कि कपिल मिश्रा क्या बोलते हैं, जरा वीडियो में देखिए।
अगर अरविंद kejriwal जी में जरा भी शर्म बची है तो CAG रिपोर्ट आने के बाद, CAG की रिपोर्ट आने के बाद शराब घोटाले पर अब उनको कुर्सी पर एक क्षण भी नहीं बैठे रहना चाहिए, तुरंत इस्तीफा देना चाहिए। ऐसी ही CAG की रिपोर्ट लेकर वो भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ने की बात करके राजनीति में आए थे। शीला दीक्षित के खिलाफ या कॉमनवेल्थ स्कैम के खिलाफ CAG की रिपोर्ट ही आधार बनी थी जन आंदोलन का। और आज CAG की रिपोर्ट क्या कह रही है? CAG की रिपोर्ट में स्पष्ट लिखकर आया है कि दिल्ली की एक्साइज पॉलिसी के कारण 2000 करोड़ रुपए का नुकसान हुआ है। 2000 करोड़ रुपए का नुकसान शराब घोटाले के कारण। ये कोई राजनीतिक आरोप नहीं है, ये CAG की रिपोर्ट में लिखा हुआ है। और वो ये कह रहे हैं कि इसमें से 941 करोड़ रुपए का नुकसान हुआ जब आपने जानबूझकर परमिशन नहीं दी और चलने दिया वहां पर भ्रष्टाचार को। 841 करोड़ रुपए का नुकसान हुआ जो आपको रीटेंडरिंग करनी थी सरेंडर्ड जोन की, वो आपने करने से मना कर दिया। 144 करोड़ रुपए का नुकसान हुआ अनियमितताओं के कारण, इरेगुलरिटीज के कारण, और 27 करोड़ रुपए का नुकसान हुआ जो आपने सिक्योरिटी डिपॉजिट के कलेक्शन में गड़बड़ी की। पूरी तरह चार हिस्सों में इस घोटाले को बांटा गया है। चार हिस्सों में किस प्रकार से सरकार का नुकसान हुआ अरविंद kejriwal की शराब नीति के कारण, वो अब CAG की रिपोर्ट में भी लिखा आ चुका है।
CAG की रिपोर्ट एक गंभीर डॉक्यूमेंट है, न्यायालय में भी इसको तोला जाता है, परखा जाता है। और मुझे ये लगता है कि शराब घोटाले की जो बात हम इतने समय से कर रहे थे, जिसके कारण मनीष सिसोदिया और संजय सिंह जेल में हैं और kejriwal ईडी से भाग रहे हैं, अब CAG की रिपोर्ट में भी शराब का घोटाला सिद्ध हो चुका है।
एक्साइज पॉलिसी में 2000 करोड़ को चार स्थल में घोटाला किया गया और ये पूरी तरीके से कपिल मिश्रा ने अरविंद kejriwal के शराब घोटाले का पूरा पुलपट्टी खोल करके रख दिया। इस पर बीजेपी के तरफ से एक और बड़ा स्टेटमेंट आता है दोस्तों, मैं आपको दिखा रहा हूं। ये भी बीजेपी के बड़े प्रवक्ता हैं शिवम त्यागी जी। ये कहते हैं कि ये वही भगोड़ा है जो एक खबर छपने पर शीला दीक्षित को गिरफ्तार करने की मांग करता था। आज एक दर्जन समन आ गया है, ईडी बुला रही है, लेकिन डर के मारे भागा भागा फिर रहा है और कोर्ट से कहता है कि गिरफ्तारी से डर लग रहा है और भगत सिंह जी की फोटो लगा करके बेवकूफ बनाता है देश को। शिवम त्यागी के इस स्टेटमेंट से पूरी तरीके से आम आदमी पार्टी में बौखलाहट का मंजर पूरी तरीके से छा गया। अब एलजी वीके सक्सेना ने भी बहुत बड़ी बात कह दी है कि आज दिल्ली की पूरी तरीके से स्थिति खराब करके रख दी है अरविंद kejriwal ने। उन्होंने क्या कहा जरा देखिए। उन्होंने कहा कि दिल्ली को दुनिया की सबसे प्रदूषित राजधानी का दर्जा मिलने पर kejriwal पे निशाना साधा और कहा कि पूरे दिल्ली को दुनिया की सबसे प्रदूषित राजधानी बना दिया अरविंद kejriwal ने, इनको शर्म आनी चाहिए। दोस्तों, ये सब मामला चल ही रहा था, लेकिन आजकल तिहार से भी ठग, दलाल, चोर उचक्के को भी खत लिखने का अधिकार है और अपनी बात रखने का अधिकार है, और ये बात चलिए सही भी है। सुकेश चंद्रशेखर ने स्टेटमेंट जारी किया और उसने ये कहा है कि मैं अपने पत्र में ये बात कहा है, विस्फोटक पत्र जारी किया और कहा है, दावा किया है कि kejriwal के बारे में बताने के लिए मेरे पास बहुत सारी जानकारियां हैं। सुकेश चंद्रशेखर यह भी कहता है कि तिहार क्लब में के कविता का स्वागत है। आगे सुकेश चंद्रशेखर यह भी कहता है के कविता को लेकर के कि अब तुम्हें सत्य की शक्ति का सामना करना पड़ेगा और अब भारत की कानून पहले से कहीं ज्यादा मजबूत और शक्तिशाली है। सुकेश चंद्रशेखर यह भी कहता है कि मैंने कहा था कि पिछले साल विधानसभा चुनाव में बीआरएस तेलंगाना की सत्ता से बाहर हो जाएगा और यह भी कहा था कि के कविता गिरफ्तारी के बाद तिहार में आएंगी और तिहार का हिस्सा बनेंगी, तिहार की शोभा बढ़ाएंगी। सुकेश चंद्रशेखर ने जो जो कहा वो सत्य साबित हो जा रहा है। सुकेश ये भी कहता है अपने खत में, पत्र में कि केजरी की गिरफ्तारी होगी। सिंगापुर, हांगकांग, जर्मनी में जो हजारों करोड़ लूटे और जमा किए वो सब देश के सामने आएगा। तो भले सुकेश चंद्रशेखर महाठग है, प्रोटेक्शन के मामले में सत्येंद्र जैन को 10 करोड़ रुपए मनी लॉन्ड्रिंग का मामला देने का पूरा मामला है, तो सुकेश चंद्रशेखर जो जो स्टेटमेंट दे रहा है आम आदमी पार्टी के खिलाफ, सत्येंद्र जैन के खिलाफ, kejriwal के खिलाफ, शराब घोटाले मामले में, ये जो खत के द्वारा जो दे रहा है स्टेटमेंट, वो तो सही साबित हो रहा है, भले वो ठग है, जेल में है। लेकिन आप क्या सोचते हैं दोस्तों, इन तमाम मुद्दों पे अपने विचार व्यक्त कीजिएगा। और ऐसे ही latest अपडेट पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा। Thanks for watching my video. जय हिंद, सत्यमेव जयते।